So hi everyone, this is Prayush और इस वीडियो में मैं आपको अपना jee mains का 2021 का form लाइव भर के दिखाने वाला हूं, है ना। क्यों अब भैया इसकी क्या ज़रूरत पड़ गई? तो यार बहुत सारे बच्चों को छोटे मोटे डाउट्स रहते हैं, भैया अच्छा यहाँ पे क्या भरना है, है ना, इसमें क्या चीज़ भरनी है। तो यार ऐसे मेरे को भी बहुत सारे डाउट्स हुआ करते थे जब लास्ट ईयर मैंने अपना jee mains का form भरा था। तो इस वीडियो में मैं ट्राई करूंगा यार आपके जितने भी छोटे मोटे डाउट्स होते हैं ना, form से रिलेटेड, कैसे भरना होता है, क्या यहाँ पे भरूँ, क्या वहाँ पे भरूँ, ये सारी चीज़ें हम ट्राई करेंगे सॉल्व करने की, है ना। तो आपके दिमाग में भी यार अगर कोई छोटे मोटे डाउट्स हैं, है ना, तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देख लेना, है ना, क्योंकि यार वो छोटे मोटे डाउट्स अगर आपने वहाँ कुछ गलत भर दिया ना तो आपको आगे जाके बहुत प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। तो प्लीज़ मेक श्योर वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। So before getting into the video, let me tell you about the sponsor of this video which is Unacademy. तो यार आप में से बहुत सारे मुझसे पूछते रहते हैं कि भैया कौन सी टेस्ट सीरीज़ दें यार, ये टेस्ट सीरीज़ दें, वो टेस्ट सीरीज़ दें, है ना। तो उन सभी बच्चों के लिए यार आज मैं एक खुशखबरी लाया हूँ, ठीक है। Unacademy पे यार एक टेस्ट सीरीज़ चल रही है, ठीक है, जिसका नाम है Aspire JEE Main 2021। तो यार ये टेस्ट सीरीज़ बेसिकली आपके jee mains पैटर्न पे हो रही है, है ना। फुल सिलेबस मॉक टेस्ट हो रहे हैं इस, इस टेस्ट सीरीज़ में। ऑलरेडी यार इसमें तेरह चौदह टेस्ट हो चुके हैं, ठीक है। आपका अगला टेस्ट यार ट्वेंटी ऑफ दिसंबर को है। तो इन केस यार if you guys want to start giving full syllabus mock test तो आप इस टेस्ट सीरीज़ को रेफर कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां से जाके enrol कर सकते हो। और the most important thing is absolutely free है, इसमें आपको यार कुछ पैसे नहीं देने enrol करने के लिए, है ना। बस आपको क्या करना है, अगर enrol करते वक्त आपसे कोई Promo code पूछा जाए तो आप वहां पे prayush rai यूज़ कर सकते हो, ठीक है। Promo code और लिंक ज्वाइन करने की, enrol करने की आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उसकी कोई चिंता करने वाली बात नहीं। बाकी यार जाके एक बार एक बार देखना है ना, उससे यार आपको रैंकिंग भी अपनी पता चल जाएगी, आप कहाँ स्टैंड करते हो, है ना, आपके कौन से टॉपिक वीक हैं, कौन से टॉपिक स्ट्रॉन्ग है। प्लस यार इसमें एक, एक और इंपॉर्टेंट फीचर है कि आपको हर एक टेस्ट का प्रॉपर एनालिसिस मिलता है, है ना, जो कि यार बहुत इंपॉर्टेंट होता है ना। पेपर तो सब देते पर एनालिसिस बहुत कम लोग करते हैं अच्छे से, ठीक है। तो एनालिसिस भी करने को आपको यहाँ पे पूरा मौका मिलेगा। तो मेक श्योर यार सभी जो 2021 के aspirant है जाके enrol जरूर कर लेंगे। So with that being said, let's get started. तो यार जो सबसे पहला काम हम लोगों को करना है वो करना है jee main की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है। तो jee main dot N T A dot N I C dot in, ठीक है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या तो आप सर्च कर लेना गूगल पे, वहाँ पे भी मिल जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पर आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है, ठीक है। आप ऑफिशियल वेबसाइट एक बार खोलोगे तो कुछ ऐसी दिखेगी। तो यहाँ पे यार एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, एक बार इन्फॉर्मेशन बुलेटिन जरूर पढ़ लेना। पूछोगे भैया इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में क्या लिखा हुआ है ऐसा इंपॉर्टेंट, तो यार इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में आपकी जितनी भी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ना, कि एग्जाम कब होगा, है ना, क्या क्राइटेरिया है, एग्जाम कितनी शिफ्ट्स में होगा, एग्जाम की टाइमिंग क्या होगी, हर एक चीज़ है ना, आपको फीस कितनी देनी है, किस कैटेगरी को कितनी फीस देनी है, हर एक चीज़ लिखी हुई है आपके इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में। ऑल्दो थोड़ा लंबा है, साठ सत्तर पेज का, तो मैं नहीं कह रहा पूरा जाके पढ़ो, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको लगे हैं ना कि एग्जाम कब है, है ना, फीस कितनी लगेगी, हर एक चीज़ आप यहाँ से आके एक बार पढ़ लेना, ठीक है, देख लेना। तो अज्यूमिंग that यार आपने सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़ ली हैं जो आपको लगी इसमें, है ना। अब चलते हैं यार form भरने की तरफ। तो सबसे पहले यार यहाँ पे आपको अप्लाई फॉर jee main 2021 करना है। जैसे आप अप्लाई फॉर jee main 2021 पे क्लिक करोगे, एक नया पेज खुल जाएगा, जो कि यार न्यू registration पे आप यहाँ क्लिक कर देना, ठीक है। अब यार इसमें आपको अगेन सारी इन्फॉर्मेशन दे रखी है, ठीक है। इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ें यार एक तो आपका वही है, आपकी फीस कितनी लगेगी, कैटेगरी वाइज इसमें दे रखा है, है ना। और एक बार इन्फॉर्मेशन बुलेटिन यहाँ पे भी दे रखा है, देख लेना यार एक बार इन्फॉर्मेशन बुलेटिन, ये चीज़ रिकमेंडेड है, ठीक है।
अब नीचे आओगे, स्क्रॉल करोगे, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। एक तो पहली चीज़ यार आपको एक बार ये देख लेना कौन कौन से आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए, ठीक है। एक तो आपको रिसेंट फोटोग्राफ चाहिए, ठीक है, दूसरा आपको सिग्नेचर चाहिए, तीसरा यार आपको अपना मतलब आपकी कैटेगरी का सर्टिफिकेट भी चाहिए जो कि आपको अपलोड करना है। और अगर आप पीडब्ल्यूडी हो तो आपको वहाँ पर भी अपना सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको चाहिए। बाकी यार उनकी कितनी साइज़ होनी चाहिए, क्या फॉर्मेट होना चाहिए, सब कुछ यहाँ पे लिख रखा है, है ना। एक इंपॉर्टेंट चीज़ यार जो फोटोग्राफ से रिलेटेड है कि यार फोटोग्राफ में आपका लिखा हुआ है 80% फेस होना चाहिए विदाउट मास्क, है ना। तो मास्क वास्क लगा के मत खिंचवा लेना कि भाई कोविड का सिनारियो चल रहा है, हम मास्क लगवा के अपनी फोटो खिंचा रहे हैं, ये सीन नहीं करना है आपको। और बाकी यार एक इंपॉर्टेंट चीज़ और लिखी हुई है कि आपकी ब्लैक एंड वाइट भी फोटो चलेगी, कोई दिक्कत नहीं, और कलरफुल फोटो भी चलेगी। बट इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपका बैकग्राउंड वाइट होना चाहिए, ठीक है, बैकग्राउंड आपका वाइट होना चाहिए, वो चीज़ कंपलसरी है। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ कैसी फोटो आपको लगानी है यार, कुछ ऐसी फोटो होनी चाहिए आपकी, है ना। फेस आपका एकदम क्लियर होना चाहिए, प्लस यार आपका बैकग्राउंड एकदम वाइट होना चाहिए। अब यहाँ पे रिस्क मत लेना, ठीक है, ऐसा नहीं कि बैकग्राउंड आपका थोड़ा ग्रे है या फिर मतलब ग्रीन है, ऐसा मत करना है, ठीक है, क्योंकि इमेज में वो लोग हटा देते हैं इमेज की वजह से, है ना। लास्ट टाइम मेरा भी यार इमेज की वजह से इशू हो गया था, है ना, मुझे बाद में एक और इमेज अपलोड करनी पड़ी थी। एडमिट कार्ड के निकलने से दो तीन दिन पहले ही वो बताएंगे आपको, है ना, कि आपको आपकी इमेज सही नहीं है, आपको नई इमेज अपलोड करनी है। इन केस यार अगर आपने वो मैसेज नहीं देखे जो उन्होंने भेजे तो आपके आपका एडमिट कार्ड नहीं आएगा, है ना। तो इमेज के साथ कोई पंगा मत करना, है ना, इमेज एकदम अच्छी क्वालिटी की लेटेस्ट फोटो डालना, है ना, इमेज के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं, इमेज और सिग्नेचर के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं, ठीक है। और बाकी यार इसमें एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है जो कि आपके पासवर्ड से रिलेटेड है। तो पासवर्ड में यार आपको अपर केस भी होना चाहिए, ठीक है, लोअर केस भी होना चाहिए, एक नंबर भी होना चाहिए, one two three four five six में से कोई नंबर भी होना चाहिए, और स्पेशल कैरेक्टर्स भी ज़रूरी हैं, ठीक है, एट द रेट हो गया, स्टार, हैश, ये सारे आप एग्जांपल के तौर पर यार मैं आपको कुछ यहाँ पासवर्ड दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो आपके पासवर्ड कुछ इसी फॉर्म के होने चाहिए। सिंस आपने एक बार सारे इंस्ट्रक्शन पढ़ लिए, ठीक है, ऑल तो सारे नहीं पढ़ने, जो आपको इंपॉर्टेंट लग रहे हैं वो सारे इंस्ट्रक्शन ज़रूर पढ़ लेना। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करना, I have downloaded information bulletin and read and understood all the instruction, ठीक है। अभी एज्यूम कर रहे हैं कि आपने कर लिया तो, और मैं भी एज्यूम कर रहा हूँ यार, ठीक है, एक बार देख जरूर लेना इन्फॉर्मेशन बुलेटिन, है ना, कुछ, क्योंकि कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको हो सके उसमें पता चल जाए, ठीक है ना। उसके बाद क्लिक here to proceed. सबसे पहले यार जो आएगी आपकी पर्सनल डिटेल्स वीटेल्स है ना, इसमें तो को, कोई मेरे ख्याल से candidate name, father name, mother name. अब इंपॉर्टेंट चीज़ आती है डेट ऑफ बर्थ, ठीक है। अब कैंडिडेट का डेट ऑफ बर्थ आपको वही डेट ऑफ बर्थ लिखनी है जो आपके क्लास टेंथ में डेट ऑफ बर्थ है, वही डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे लिखनी है, ठीक है। तो जो अगला आपका आ जाता है वो आ जाता है आइडेंटिटी टाइप, है ना। इसमें यार बेसिकली आपको ये बताना है आप अपनी आइडेंटिटी कैसे वेरीफाई करवाना चाहते हो, ठीक है। तो मैं तो रिकमेंड करूंगा यार आधार कार्ड के ही साथ ही जाओ, पर यार इसमें अगर आप देखोगे ना तो आपको यहाँ पे आधार कार्ड का ऑप्शन डायरेक्ट मिलेगा नहीं, तो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लो अगर आप आधार कार्ड से वेरीफाई कराना चाह रहे हो, ठीक है। Any other valid government identity with photograph, जिसमें आपका आधार कार्ड भी वैलिड होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। एनटीआर पता नहीं क्या करता है, है ना, आधार कार्ड सबसे ज़्यादा यूज़ होता है और आधार कार्ड का इन्होंने डायरेक्ट ऑप्शन ही नहीं दे रखा, इतने सारे दे रखे हैं, PAN card, voter ID card, पर आधार कार्ड नहीं दे रखा है, ठीक है। पता नहीं इस चीज़ के पीछे कोई कोई सेंस है या नहीं है, I don't know, ठीक है। अब यार प्रेजेंट एड्रेस में और परमानेंट एड्रेस में बच्चे बहुत कंफ्यूज रहते हैं यार। देखो प्रेजेंट एड्रेस यार बेसिकली प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम हो सकता है। अगर यार आप कहीं रहते हो और वो आपका ही घर है, ठीक है, आपके पेरेंट्स का ही घर है, तो वो आपका परमानेंट एड्रेस हो गया। बट यार इनकेस अगर आप कहीं रहते हो और वो आपका घर नहीं है, आप कहीं रेंट पे रह रहे हो, तो वो बेसिकली यार आपका परमानेंट एड्रेस वो एड्रेस होगा जहाँ पे आपका होम टाउन है, जहाँ पे आपका खुद का घर है, ठीक है, वो आपका उस केस में परमानेंट एड्रेस होता है। तो मेक श्योर यार इसमें ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। एक बार आप वेरीफाई कर लो पेरेंट्स से, है ना, कि हमारा परमानेंट एड्रेस क्या है या प्रेजेंट एड्रेस क्या है, अगर आपको कंफ्यूजन हो रही है इसमें तो, है ना। अगली चीज़ आती है यार पासवर्ड। अब पासवर्ड मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया पासवर्ड में आपको क्या क्या सीन याद रखना है, ठीक है। और पासवर्ड यार जब भी बनाओगे तो उसे लिख लेना कहीं, ठीक है, किसी कॉपी में लिख लेना या फिर किसी डायरी वायरी में लिख लेना, क्योंकि जनरली बच्चे भूल जाते हैं ना, यहाँ इतने सारे कंडीशन के साथ जो पासवर्ड बनता है वो जनरली भूल जाते हैं लोग। तो मेक श्योर यार आप उसे कहीं लिख लेना, ऑल्दो बाद में वो चेंज भी हो सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, बट हम क्यों बेफालतू किसी झंझट में पड़े, है ना। मेक श्योर यार पासवर्ड अपना लिख लेना कहीं अच्छे से, ठीक है। और बाकी यहाँ पे यार अपनी सिक्योरिटी पिन आपको डालनी है, एक बार आप सारी डिटेल्स भर देते हो तो मैं भी जल्दी से अपनी डिटेल्स भरता हूँ, फिर हम आगे चलते हैं, ठीक है। तो यार एक बार जैसे ही आप फिनिश पे क्लिक करोगे आपका ये खुल जाएगा अगला पेज, है ना, जहाँ पे आपको बोल रहा है अगर आप एडिट करना चाहते हो फॉर्म को आप अभी भी कर सकते हो, अदरवाइज आपको क्लिक करना है किस पे, फाइनल सबमिट पे हमें क्लिक करना है, ठीक है। तो वह एक बार यार सारी डिटेल अपनी वेरीफाई कर लेना है ना, देख लेना क्या क्या चीज़ें हैं यहाँ पे क्या नहीं है, ठीक है, कुछ गलत तो हमने नहीं भर दिया, एक बार देख लेना भाई सारी चीज़ें अच्छे से, कोई यहाँ पे जल्दी नहीं है, जल्दीबाजी नहीं है, अच्छे से पूरी अपनी सारी डिटेल वेरीफाई कर लेना, दो तीन बार कर लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। यानी my name एक बार यहाँ, और जैसे ही एक बार आप जैसे देखते जाओ कैंडिडेट नेम prayush rai है, तो मैंने my name अपना नेम वेरीफाई कर लिया, फिर फादर नेम, फिर mother name, date of birth हमने वेरीफाई कर ली, जेंडर वेरीफाई कर लिया, ठीक है, एड्रेस वेरीफाई कर लिया, मोबाइल नंबर वेरीफाई कर लिया, ईमेल आईडी, एक बार सारी चीज़ें वेरीफाई करके यहाँ पे टिक कर देना आपको, और एक बार देख लेना है ना, यहाँ पे कोई जल्दीबाजी नहीं करनी कि भाई हमें जल्दी जल्दी फॉर्म भरना है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ना, आप आराम से अपना फॉर्म भरो और एक बार सारी डिटेल अच्छे से, है ना, दस पंद्रह मिनट लगाओ, सब कुछ अच्छे से देखो, क्रॉस चेक कर लो, पेरेंट्स से बात कर लो, पेरेंट्स को दिखा दो, जो करना है कर लो, पर अच्छे से करना है, ठीक है, जल्दीबाजी नहीं करनी कोई, ठीक है। फिर फाइनल सबमिट पे आपको क्लिक करना है, do you wish to submit registration form finally, yes. तो हमारा रजिस्ट्रेशन यार कंप्लीट हो चुका है, हमारे पास अपना एप्लीकेशन नंबर आ चुका है, ठीक है। अब यार हमें सेकंड स्टेप की तरफ चल रहे हैं जो कि है अपना application form, जो कि यार सबसे लंबा यही चीज़ होती है आपकी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इनिशियली डिटेल आपको कुछ सारी अपनी मिली जाएंगी। अब अगली चीज़ यार आपको करनी है, जो बची हुई डिटेल्स हैं वो सारी भर देनी है कि आपकी नेशनलिटी क्या है, ऑफकोर्स ही बात है यार हम इंडियन हैं, ठीक है, तो अपनी नेशनलिटी भर देना, ठीक है। उसके बाद यार अपना स्टेट स्टेट भर देना, तो भैया हम, हम तो यूपी से हैं, उत्तर प्रदेश भर देंगे यहाँ पे, ठीक है। कैटेगरी अपनी यार जनरल है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Do you know, भाई हम यहाँ पे यार देखो पीडब्ल्यूडी वाले यहाँ पे भर देना कि भाई हम येस भर देना, बाकी यार जो कि जिसे कोई दिक्कत नहीं वो नो भरेगा, ठीक है। Are you diabetic, no. Place of residence. तो अगली चीज़ यार आपका मोड ऑफ प्रिपरेशन है, ठीक है। मोड ऑफ प्रिपरेशन में डाल दो भाई आपने कैसे तैयारी की है, तो हम तो यहाँ सेल्फ स्टडी डाल के निकल लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। Medium of schooling in qualifying examination, ठीक है, मीडियम ऑफ स्कूलिंग, अब यहाँ पे आपकी कौन से लैंग्वेज में स्कूलिंग हुई थी, है ना, तो मेरी तो भाई इंग्लिश में ही डाल देंगे, है ना। अगर आपका इंग्लिश स्कूल ऐसा था भाई जहाँ पे इंग्लिश हिंदी दोनों में पढ़ाई जाती थी तो इंग्लिश ही डालो, हिंदी डालो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। अप्लाई फॉर B E B tech only या फिर बी आर्क के लिए भी आप अप्लाई करना चाहते हो तो उसके लिए भी अप्लाई कर सकते हो। B B tech and B Arch दोनों के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो उस पर सेलेक्ट कर सकते हो। मैं तो फिलहाल बी टेक के लिए करूँगा, ठीक है। अब आप कौन से सेशंस में अप्लाई करना चाहते हो, ठीक है। मैं तो कहूँगा यार देखो सारे सेशंस का एक ही साथ भर दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ना। सारे पैसे एक ही साथ आपको छब्बीस सौ रुपये भरने पड़ेंगे, है ना। मैं तो कह रहा हूँ एक ही साथ सारे भर दो, ठीक है। बट मुझे सारे एग्जाम देने ही नहीं है तो मैं तो एक ही भरूंगा यहाँ पे। बट रिकमेंडेड यही है कि यार अगर आप दे रहे हो तो सारे एग्जाम भर देना, है ना। ऐसा नहीं कि एक एग्जाम दे रहे हैं एक एग्जाम नहीं दे रहे हैं, भाई ये वाला अटैम्प्ट नहीं देंगे, आपको सारे भरने हैं। अगर आप सीरियस aspirant हो 2021 के तो प्लीज़ सारे form भर देना, ठीक है। आगे चलते हैं यार, ठीक है। क्वेश्चन मीडियम पेपर है ना। ऑल्दो यार आपको वहाँ पे भी एक बार पूछा जाएगा कि आप कौन से मीडियम में कंटिन्यू करना चाहते हो जब आप फाइनल पेपर देने जाते हो, बट यहाँ पे भी ये लोग पूछ रहे हैं तो आपकी जैसी प्रेफरेंस है यार, मैं तो जैसे इंग्लिश ही सेलेक्ट करूँगा, है ना। इनकेस यार अगर आप किसी और लैंग्वेज के साथ कंफर्टेबल हो तो आप वो लैंग्वेज भी सेलेक्ट कर सकते हो, बट मैं तो इंग्लिश ही सेलेक्ट करूँगा। अब यार अब फाइनली यार ये चीज़ बहुत अच्छे से भरना, ठीक है, कि प्रीफरेंस वाइज है ना। तो सबसे पास जो आपके जगह है अपने एरिया में, जैसे यार मेरे मेरे यहाँ सबसे पास है नोएडा, ठीक है, तो मैं उत्तर प्रदेश पहले सेलेक्ट करूँगा, ठीक है। और यहाँ पे दूसरा ऑप्शन नोएडा ग्रेटर नोएडा, ठीक है, नोएडा स्लैश ग्रेटर नोएडा का ऑप्शन आ गया, वो सेलेक्ट कर लिया मैंने, ठीक है। अब यार दूसरे दूसरी जगह जो मेरे घर के सबसे पास पड़ती है वो पड़ती है गाज़ियाबाद, ठीक है। तो अगेन उत्तर प्रदेश डालूंगा मैं यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पे गाज़ियाबाद, ठीक है। तो यार ये प्रीफरेंस एक बार थोड़ा अच्छे से भरना है ना, देख लेना भाई तुम्हारे घर के पास कौन कौन सी जगह है, उन्हीं को भरना है। ऐसा नहीं कि कुछ भी रैंडमली पहला हमने अच्छे से भर दिया बाकी सब रैंडमली भर दिया, ये गलती मत करना, ठीक है। सारे प्रीफरेंस के हिसाब से ही भरना, ठीक है, मजे में नहीं भरना है किसी चीज़ को। तो एक बार यार आपने सारी चॉइसेस अपनी प्रेफरेंसेस भर ली तो उसके बाद यार फाइनली आता है आपका, ठीक है, पासिंग स्टेटस, है ना। तो टेंथ टेंथ तो मेरे ख्याल से सबने ही पास कर रखी, तो और कोई ऑप्शन है भी नहीं यहाँ पे, ठीक है, टेंथ और इक्वलेंट। अब प्लेस ऑफ स्कूलिंग आपकी क्या थी, मेरी तो अर्बन थी तो मैं अर्बन ही डालूंगा, है ना। बाकी यार अगर आपकी रूरल एरिया से थे, है ना, तो वहाँ पे रूरल भर देना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी यार आपका स्कूल कैसा था, है ना, ये सारी डिटेल्स तो यार भर लोगे, उसमें मेरे ख्याल से कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। Are you a twin, अगर ट्विन हो तो यहाँ पे मैं तो नहीं हूँ भाई। अब यहाँ पे यार पेरेंट्स इनकम डिटेल, आपको अपने पेरेंट्स की इनकम डिटेल भरनी पड़ेगी, है ना, कि आपके पेरेंट्स की क्या इनकम डिटेल है, तो भर सकते हो यार, भर देना इसे अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी यार एक बार आप सारी, मैं भी सारी इन्फॉर्मेशन भर देता हूँ अपनी स्कूलिंग से रिलेटेड, फिर उसके बाद हम लोग अगले स्टेप पे चलते हैं। तो यार एजुकेशन डिटेल्स में एक छोटा सा अपडेट था जो मैं देना चाह रहा था, वो ये था कि एजुकेशन डिटेल में आपको देखो क्वालिफाइंग एग्जाम टेंथ में तो ठीक है हमने भर दिया टेंथ और इक्विवेलेंट, बट जब ट्वेल्थ में आएगा ना तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। तो सबसे नीचे स्क्रॉल करना और वहाँ पे होगा the final examination of the ten plus two six system conducted by any recognise central state board such as C B S E और न्यू दिल्ली, है ना। मतलब ये चीज़ आपको सेलेक्ट करनी है अगर आप पास आउट हो या फिर अगर आप अपीयरिंग हो ट्वेल्थ में, है ना। अगर आप सी बी एस ई मतलब किसी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से दे रहे हो, है ना। अगर आपने डिप्लोमा विप्लोमा कर रखा है तो आपको दूसरे ऑप्शन सेलेक्ट करने पड़ेंगे, है ना। अब अगेन यार बाकी आपको यहाँ पे अर्बन, और स्टेट गवर्नमेंट है या प्राइवेट है वो चीज़ें सारी भरनी है, ठीक है, कॉमन सेंस वाली। So once you are done with all the details, आपको करना क्या है यार, ठीक है, यहाँ पे मतलब सिक्योरिटी पिन विन डाल के है ना सबमिट कर देना। सो, एक बार यार आप सबमिट पे क्लिक कर लोगे तो वो आपको दोबारा बोलेगा सारी चीज़ें क्रॉस चेक करो, ठीक है। तो यार एक बार क्रॉस चेक कर लेना सारी डिटेल ज़रूर से, है ना, ये कंपलसरी चीज़ है, है ना, इसे ऑप्शनल मत समझ लेना, ठीक है। Once you have cross check all the details, make sure यार आप यहाँ पे फिर क्रॉस चेक करते हुए टिक मारते जाना है ना। तो मैंने यार सारी चीज़ें क्रॉस चेक कर ली हैं, तो मैं यहाँ पे सारी चीज़ें टिक मार दूँगा, है ना। तो once you are done with everything, now click on I agree, और I agree पे क्लिक करने के बाद हमें करना है फाइनल सबमिट, है ना। एक बार याद, एक चीज़ याद रखना भाई, इसके बाद आपको दोबारा एडिट करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा, तो प्लीज़ मेक श्योर यार सारी चीज़ें अच्छे से, सारी डिटेल्स अच्छे से वेरीफाई ज़रूर कर लेना, ठीक है। फाइनली एक बार आप सबमिट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे हमारे दो स्टेप कंप्लीट हो चुके हैं। पहला स्टेप जो यार जो अपना registration का था, दूसरा स्टेप अपना application form का था। हमने दोनों स्टेप कंप्लीट कर लिए। अब हमें क्या करने हैं, documents और इमेजेस अपलोड करने हैं। तो एक बार यार जब आप फोटो अपलोड कर लोगे तो आपको यहाँ पे क्या करना है, सेल्फ वेरीफाई कर लेनी है चीज़ें, ठीक है, कि आपने अपने आप को वेरीफाई कर दिया कि ये आप ही हो, है ना। Once you are done with uploading photos, आपको क्या करना है, पिन डालनी है और आगे बढ़ना है, ठीक है। अगर यार आपके सारे डॉक्यूमेंट अपलोड हो चुके हैं सक्सेसफुली, नाउ आपको क्या करना है, अपनी फ़ीस पे करनी है, ठीक है। सिंस यार मैंने एक ही एक ही वो चूज़ कर रखा था, ठीक है, एक ही स्लॉट चूज़ कर रखा था सिर्फ जनवरी वाला, तो मुझे यार सिक्स फिफ्टी पे करनी है ना। आपने जितने स्लॉट चूज़ कर रखे होंगे उसी के हिसाब से आपकी फ़ीस होगी। अगर किसी ने चारों चूज़ कर रखे हैं तो उसे ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड पे करने पड़ेंगे, ठीक है। तो यार अब हम फाइनली अपनी एग्जामिनेशन फ़ी कर देते हैं पे, ऑनलाइन पेमेंट हम करेंगे, ठीक है, प्रोसीड फॉर पेमेंट, ओके। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, ठीक है। तो यार पे एक तो इंपॉर्टेंट चीज़ यार ये है कि पेमेंट ये नहीं कि यार form भर दिया हमने कि अब पेमेंट बाद में कर लेंगे, ठीक है, ये मत करना, ठीक है। जिस दिन form भर रहे हो उसी दिन पेमेंट कर दो उसी वक्त, ठीक है। इंतजार मत करो कि भाई हम दस दिन बाद पेमेंट करेंगे, है ना। कभी कभी यार ऐसा भी होता है कि एक पेमेंट आपका वर्क, एक पेमेंट गेटवे वर्क नहीं कर रहा, तो उस केस में आप क्या कर सकते हो, दूसरे से पेमेंट कर सकते हो, है ना। ऐसा होता है बहुत बार कि आप किसी एक पर्टिकुलर पेमेंट गेटवे से पेमेंट कर रहे हो, बार बार एरर दिखा रहा है, बार बार एरर दिखा रहा है, तो उस केस में यार किसी दूसरे पेमेंट गेटवे को भी आप चूज़ कर सकते हो, है ना।
जैसे आपने अपना पेमेंट कंप्लीट किया है, यहाँ पे आपके सारे स्टेप्स कंप्लीट हो गए हैं, ठीक है। अब आपको अगली चीज़ क्या करनी है, डाउनलोड कर लो यहाँ पे, यहाँ से कंफर्मेशन पेज अपना, ठीक है। एक बार ईमेल भी अपना कंफर्म कर लो, है ना। यहाँ पे आपको क्या करना है, ऑल्दो ये चीज़ें कंपलसरी नहीं है बट कर लोगे तो फ़ायदे में रहोगे, ठीक है। तो फाइनली यार ये सारे स्टेप्स थे। हो सके यार अगर आपके अभी भी कुछ डाउट्स हो, आपको कोई प्रॉब्लम हो रही हो तो आप comments में नीचे पूछ सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। जितने भी यार जेन्युइन डाउट्स होते हैं मैं उन सबका रिप्लाई कर देता हूँ। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ यार, अगर आपको कंटेंट यूजफुल लगता है, बाकी यार आप एक बार चैनल पे भी जाके देख सकते हो कि अगर आपको कंटेंट यहाँ पे यूजफुल लगता है तो प्लीज़ मेक श्योर सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो को लाइक करना मत भूलना अगर ये आपके लिए थोड़ी बहुत भी यूजफुल रही हो तो, ठीक है। तब तक यार मिलते हैं अगली वीडियो में, सी या।